देखिए संदीप जी, बड़ी संवेदनशीलता और बहुत ही गंभीरता से आप ये डिबेट करा रहे हैं। इसमें दो सवाल हैं। एक तो भारतीय जनता पार्टी के जो आदरणीय प्रवक्ता हैं, विधायक हैं, जनप्रतिनिधि हैं, मैं आज ये बात बिल्कुल नहीं करूँगा विपक्ष और पक्ष, सत्ता पक्ष क्या कह रहा, सत्ता पक्ष का विरोध करना ही ज़रूरी है। ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि पिछले कुछ सालों में सांप्रदायिक दंगों में कमी आई है, इसके लिए सरकार की सराहना अगर की जाए तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अपराध में कोई कमी आई है इस पे मेरे सवाल हैं। मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी के सम्मानित विधायक और यहां बैठे हुए प्रवक्ता महोदय से कि अगर ऐसी घटनाएं, उमेश पाल का हत्याकांड, उमेश पाल का जो हत्याकांड है उसे दुनिया ने लाइव देखा, क्या आपको संदीप चौधरी जी उसमें किसी अपराधी के खौफजदा होने का कोई झलक मिली? जिस तरह ताबड़तोड़ गोलियां चलाई गईं उमेश पाल के ऊपर और दो पुलिस के गनर उनके साथ थे, और अपराधियों को ये भली भांति मालूम होगा कि पुलिस के दो गनर हैं, और वो दोनों गनर शहीद हुए। और मुझे नहीं लगा कि उन अपराधियों को कोई कानून का या उत्तर प्रदेश की सरकार का भय था। मुझे क्या सारी दुनिया उसे देख रही थी, हमने कई दिन लाइव वो वीडियो देखे। अब सवाल उठता है दूसरा हत्याकांड, दूसरा हत्याकांड है अतीक और अशरफ का। मैं इस पे बिल्कुल नहीं जाना चाहता कि अपराधी वो कितने बड़े थे, सब दुनिया जानती है, उनका किसी भी अपराधी का अंत अपराध से होता है, लेकिन दर्जनों पुलिस की सिक्योरिटी में जब उनके ऊपर हमला होता है तो और उनकी हत्या होती है, तो क्या कानून का डर या पुलिस का डर या सरकार का खौफ माना जाएगा? अगर ये घटना, अगर ये हत्याकांड जिनको लाइव दुनिया ने देखा, मैं नहीं जाना चाहता जालौन में क्या हुआ, मैं ये भी नहीं जाना चाहता उन्नाव में क्या हुआ, मैं आज ये भी नहीं कहूँगा कि नरसंहार हुआ था सोनभद्र में, मैं बिल्कुल इसको राजनीति के चश्मे से नहीं देख रहा हूँ, लेकिन मैं आदरणीय प्रवक्ता महोदय से आपके मार्फत एक सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर ये इस तरह के दुर्दांत हत्याकांड बंगाल में होते तो आप क्या कहते, ये कानून का राज है? बिहार में होते तो क्या कहते, ये कानून का राज है? अगर ये हिमाचल प्रदेश में होता, अगर ये राजस्थान छत्तीसगढ़ में होता जहां बीजेपी की सरकारें नहीं हैं, तो आप इसे क्या कहते? सरेआम ताबड़तोड़ गोलियां चलाई जा रही हैं, किस पे चल रही हैं छोड़ दीजिएगा, लेकिन क्या अपराधियों पर कोई खौफ नजर आता है? नंबर एक। नंबर दो, दस सेकंड में और अपनी बात पूरी करता हूं संदीप जी, कि पुलिस की भूमिका पर सवाल उठने लाजमी है, क्योंकि अभी रिमांड का जिक्र किया किसी आदरणीय पैनलिस्ट ने, रिमांड होना चाहिए था, क्योंकि अतीक और अशरफ की हत्याकांड की जो साजिश है उसका पर्दाफाश कैसे होगा? एसआईटी गठित करने से नहीं होगा, उसका पर्दाफाश होगा जब तीन आदमी जिन्होंने गोली मारी है वो हमें हमारी गिरफ्त में है, तो वो पिस्टल कहाँ से आए, उन पिस्टलों को उन तक किसने पहुंचाया, उन पिस्टलों की कीमत किसने अदा की, उन पिस्टलों को जिसने उनके तक पहुंचाया, कीमत अदा की, वो सारी एक चेन है। तो असली में कानून का राज तब स्थापित होगा जब ये सब खुलासा होगा, पूरी चेन देश की जनता के सामने आएगी।
तो दो दो एसआईटी बन गई है, एक न्यायिक आयोग भी बन गया है।
आज आपने उनका रिमांड लेने की कोशिश भी नहीं की, आज उनको आपने जेल भेज दिया।
Acharya Pramod कृष्णम, मैं सवाल आपके ट्वीट से जुड़ा ही करता हूँ, आपने ट्वीट भी किया, shoot out live, encounter live और कस्टडी में हत्या भी लाइव। उत्तर प्रदेश में सब कुछ लाइव है, बस सिर्फ कानून जिंदा नहीं है। कानून जिंदा नहीं है, आपको कानून पर भरोसा नहीं है कि सच सामने आएगा, ये भरोसा नहीं है।
संदीप, संदीप जी, आ, मेरे दो सवाल हैं इसी से जुड़े हुए। पहला कि अगर इस तरह के बेखौफ होकर के हत्यारे और मर्डर कर रहे हैं तो इसको कानून का राज कैसे कहा जा सकता है? अपराधियों के ऊपर अभी बागपत की जेल में, जेल के अंदर घुस के मुन्ना बजरंगी की हत्या हुई, कमलेश तिवारी की हत्या हुई, विवेक तिवारी की हत्या हुई, ना जाने कितने हत्याकांड, इंस्पेक्टर सुबोध सिंह की हत्या हुई। मैं ज्यादा पीछे नहीं जाना चाहता, मैं सिर्फ इन्हीं दो हत्याओं पे मैं, मैं रुकना चाहता हूं। मेरा सवाल है कि ये हत्याकांड अगर बीजेपी की सरकार जहां है वहां नहीं है सरकार, वहां होते तब आप क्या कहते? दूसरा सवाल है कि पुलिस की जो भूमिका है वो बहुत संदिग्ध दिखाई देती है। एसआईटी का गठन करना, न्यायिक आयोग का गठन करना, लेकिन जिन तीनों हत्यारों ने अतीक और अशरफ की हत्या की, ये सारी जानकारियां तो उनसे मुहैया होंगी, उन्हें आपने जेल भेज दिया। तो ये बड़े सवाल हैं जो जनता के दिमाग में चल रहे हैं।
राजेश जवाब देना चाहेंगे, फिर मैं
इनका जवाब बीजेपी दे सकती है, पुलिस दे सकती है।
हाँ विभूति नारायण राय और सुकेश से कुछ खास पहलुओं पर चर्चा करूँगा। इन जवाब देंगे जो Acharya Pramod कृष्णम पूछ रहे हैं।
देखिए, उमेश पाल हत्याकांड की आचार्य जी बात कर रहे थे और बड़े विद्वान व्यक्ति हैं, मैं बड़ा सम्मान इनका करता हूँ आचार्य जी का। बिल्कुल ठीक बात है, पूरे लोगों ने देखा किस तरह से बर्बरता पूर्वक उसकी हत्या हो गई, वो गवाता और दो निर्दोष जवान जो उसकी सुरक्षा में लगे थे, एक की तो शादी थी कुछ दिन बाद, वो मार दिया, वो दोनों शहीद हो गए उसकी सुरक्षा करते हुए। अब रोज ये सरकार पर प्रेशर बनाते थे, आचार्य जी भी डिबेट करते हैं तो कहते थे कि पकड़ में नहीं आ रहे अपराधी, कहाँ गए। समाजवादी पार्टी का तो एक ही गीत था कि अपराधी पकड़ में नहीं आ रहे हैं। अपराधियों को जब घेरा, पुलिस के साथ मुठभेड़ में असद और वो गुलाम दोनों मारे गए, तो सबसे पहला ट्वीट माननीय अखिलेश यादव जी का आया कि फर्जी है। अरे कौन सा आपके पास सैटेलाइट था साहब, क्या आप देख रहे थे कोई वीडियो बन रहा था फर्जी है तो उसे जारी कर दीजिए सोशल मीडिया में। अरे आप अपनी जो एजेंसियाँ हैं सरकारी, उन पर भरोसा भी नहीं करेंगे।
तो एजेंसी और पुलिस की कार्रवाई पर ही तो सवाल उठा रहे हैं ना। मेरे साथ विभूति।